क्या ताज महल को कुछ सालों में तोड़ दिया जाएगा और आज अब सबसे पहली बार चांद के असली मालिक को देखने वाले हैं और क्या कभी आपने सोचा है कि आकर मेराथॉन के दौरान एथलीट्स को अपनी पैंट में ही पॉटी क्यों करनी पड़ती है मिलेगा सबका जवाब चलिए चुरू करते हैं आज के रेड़म फैक्ट के अध्याय को हम सभी जानते हैं कि हॉरर शोज यूथ में काफी जादा पॉपलर होते हैं लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि आकर इन तरीके की शोज की शुरूआत हमारे देश भारत में कब और कहां से हुई असरम दोस्तों भारत के सबसे पहले होरर शो को साल 1993 में Zी चैनल के दौरा Zी होरर शो के नाम से देश के सामने लाया गया था जिसके सबसे पहले एपिसोड की कुछ स्पेशल जलकिया अभी आपकी स्क्रीन पर आपको देख भी रही हैं और यहीं से ही हमारे देश भारत में होरर शोस का ट्रेंड अपने चरम पर बहुँचा था सच में रेयर पैक नमर 19 क्या आपको बताएं किस दुनिया में मौझूद एफ्रिकनाइजड बी अगर किसी भी इंसान को डंक मार दे तो उस इंसान का देहांत मात्र उस डंक के दर्द की वज़े से ही हो जाता है लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा ट्विस्ट यह है दोस्तों कि यह बीज नेचर की देन नहीं बलकि हम इंसानों की ही देन हैं असले दोस्तों साल 1957 में वालविक एस्टिवन नाम की एक सैंटिस ने एफ्रिकन और यूरूपीन बीज की डिनेस को कमबाइंड करके इन एफ्रिकनाइजड बीज को बनाया था जिससे की वो जादा से जादा हनी को कलेट कर सकें लेकिन जैसे ही यह बीज बन कर तयार हुई रिसरचस ने यह पाया कि यह बीज को जादा ही एग्रेसिब है जिसके चलते हुए जैसे ही इन्हें खद्म कनने का ट्राय किया गया इन मैंसे बीज बीज अचानक से ही उड़ गई जिसके चलते हुए आज इन्होंने अपनी इतनी तादाद भड़ा ली है कि हर साल लगबग एक हजार लोगों का देहानत सिर्फ इसी बीज के डंक मानने की वज़ा से हो जाता है अजीब लेकिन साच दूस्तों अगर में आप से पूछ हूँ के चानद का असली मालिक कौन है तो आल्मूस्ट आम मैं से बहुत से लोग बोलेंगे के भाई में हर एक देश ने इस बात पर सहमती जताई थी कि वो आउटर स्पेस के किसी भी प्लैनेट पर अपना अधिकार नहीं जताएंगे लेकिन इस ट्रीटी में सबसे बड़ी कमी ये थी कि यहाँ पर ये मेंशन नहीं किया गया था कि देश के साथ कोई इंडिविजल नागरिक भी चांद के उपर अपने अधिकार को नहीं जताएगा और इसी कमी को पकड़ते हुए टेनिस ने यूएस गवर्मेंट को ये लेटर लिखा कि वो ही चांद के असली मालिक है अब क्योंकि ये चीज और लेटर यूएस गवर्मेंट को सिर्फ एक मजाग लगा तो उन्होंने इसका रिपलाई कभी भी दिया ही नहीं जिसके चलते हुए इस शक्स ने महस कुछ टाइम पीरेट के दौरान ही 611 मिलियन एकड की चांद की जमीन को अर्वो खर्वो रुपे में बेच डाला जब यूएस गवर्मेंट को इस गोटाले के बारे में पता चला तो ये देख उनके खोश उड़ गए और वास्तम में ये चीज सरचकराद देने वाली जरूर थी दोस्तो कमियां हर किसी में होती है फिर वो चाहें एक साधरन इंसान हो या फिर एक संकी ताना शाहरोसी की तरश पर क्या आपको बता है कि किम जॉन उन इस पूरी दुनिया के इकलोते ऐसे लीडर है जो कि पब्लिक प्लेसिज में अपनी शूज को छिपाने के लिए मजबूर हो जाते हैं और इसकी पीछे का सबसे बड़ा कारण उनके शूज में लगने वाला एक्स्ट्रा हील सोल है असब दोस्तर भी हाल ही में जारी हुए एक कमपनी के स्टेटमेंट में ये बास सामने आई है कि किम अपनी हाइट जादा दिखाने के लिए स्पेशली एक्स्ट्रा हिल वाले शूज को बनवाते हैं और लोगों की नजर इन शूज पर ना पड़े इसलिए वो एक्स्ट्रा लॉंग पैंट्स को भी पहनते हैं और ये चीज वास्ता में काफी जादा अजीब है जहां पर एक देश के लीडर को इन तरीके की अजीब सी हरकतें करनी पड़ती हैं दोस्तों अक्सर ये कहा जाता है कि ताली एक हास से नहीं बचती लेकिन बात जब इंडियंस की आती है तो शायरियां पर इंपॉसिबल शब्द हमारी डिशनरी में है ही नहीं मिलिए अनमूल कैलाश्ते जिनके की नाम कुछ इस तरीके से एक हा से बज़ सकती है क्याम को बता है कि जब भी हम सोते हैं तो हमारे ब्रेन में स्पाइनल नाम का एक ऐसा फ्ल्यूड भी भेता है जो कि हमारे ब्रेन से वेस्ट को खत्म करने का काम करता है दोसर वेब की स्क्रीन पर आपको एक हुमन ब्रेन का मूविंग अमराई देख रहा है और इस कंडिशन में आप बहदी साफ तोर से रेड शेड में उसी स्पाइनल फ्ल्यूड को हमारे ब्रेन से वेस्ट को खत्म करते हुए देख सकती है क्या पको बता है कि साल 1937 में जर्मनी में एक ऐसी बस को भी बना का तयार किया गया था जोगी बिना एंजिन के ही चलती थी असरम दोसरों इन तरीके की बस को चलाने के लिए कुछ इस तरीके से इसके उपर एक बड़ी विंड टनल को कनेक्ट किया जाता था जिसकी मदद से ये बस बेहदी आसानी से एक जगे से दूसरी जगे ट्रेवल कर पाती थी बट अनफॉर्चिनेटली क्योंकि इस तरीके की बस जादा तेज या फिर भारी वेट के साथ आगे नहीं भड़ पाती थी तो आगे चलकर इस अमेजिंग सी टेकनोलोजी को टर्ण डे वस्ते में डाल दिया गया दोस्तों आपने एक से बढ़कर एक बिस्किट तो ज़रूर खाए होंगे लेकिन क्या कभी आपने एक जिंदा बिस्किट को खाया है नहीं तो चलिए आज खा लीजिए दोस्तों भी आपके स्क्रीम पर आपको जो चीज दिख रही है उसे लिविंग बिस्किट के नाम से जाना जाता है क्या को बताएगे अगर एक हेल्दी हुमन की यूरिन को माइक्रोस्कोप से देखा जाए तो उसमें हमें बैक्टिरियास दिखने के साथ साथ कुछ इस तरीके के बहादी खूबसूरत क्रिस्टल्स भी दिखाई देते हैं असरम दोस्तों इन क्रिस्टल्स को कैशियम ऑग्जिलेट क्रिस्टल्स के नाम से जाना जाता है जो कि हमारे किटनी में मौजूद स्टोंस की वज़े से जणरेट होते हैं तो आप ये कह सकते हैं कि अभी अभी आपने उस चीज को देखा है जिसके बारे में लाखों लोगों को तो पता तक नहीं होता। दोस्तो हम सभी ने बच्पन में हमारे देश की बहुत सी महान परसनेलिटीज की बायोग्रफी को तो अपनी स्कूल की बुक्स में पढ़ा ही है। इस वीडियो पर एक लाइक तो बनता ही है। दोस्तो हम सभी डॉग, कैट या फिर एलिफेंट जैसे एनिमल को तो जानते ही हैं। लेकिन अगर मैं आपसे पोचूँ कि क्या कभी आपने और्ड वर्क नाम के एनिमल को देखा है, तो क्या उसका बिलकुत स्टेटिक एंसर आपके पास मौजूद होगा। दोस्तों बेब की स्क्रीन पर आपको जो एनिमल देख रहा है, उसे और्ड वर्क के नाम से जाना जाता है। अमेजिंग बात यह है दोस्तों की एनिमल इतना जादा रेयर होता है, कि अभी हल ही मैं UK के एक जूम में इस एनिमल ने 90 सालों के बाद जन्म लिया है। और यही चीज इस एनिमल और इस वीडियो क्लिक को काफी जादा रेयर भी बना देती है। यहां पर कुछ इस तरीके की चीज को किया जाता है। सच में अमेजिंग। दोस्तों अक्सर हम तूटते हुए तायरे को देखते ही उसने विश मागना शुरू कर देते हैं। लेकिन क्या आपको बता है कि 90% केसिस में वो चीज एक टूटा हुआ तारा नहीं बलकि इनसानी पॉटी होती है। नहीं समझे तो चलिए समझाता हूँ। पास्तम में तूटा हुआ तारा है या फिर सिर्फ इनसानी पॉटी। बदलते मौसम में सर्दी जुखाम होना काफी आम बात है। लेकिन क्या हो कि अगर यही सर्दी जुखाम आपकी याददास्थ ही ले जाए। मिली एक क्लेरी री से जोकी यूके की एक जुर्नलिस्ट है। इसी के साथ ही इस पूरी दुनिया की सबसे पहली ऐसी लेडी भी बन गई है। जोकी सिर्फ सर्दी जुखाम की चलते ही अपनी याददास्थ को खो बैटी है। हिरोशिमा और नागासाकी ये दो ऐसी जगे हैं जिनके बारे में स्मूरी दुनिया के अल्मोस्ट सबी लोग जानते हैं। ये एक बात जो शार आप नहीं जानते होंगे वो ये है दोस्तों कि नागासाकी कभी भी यूएस आर्मी का टार्गेट था ही नहीं। असमने दोस्तों यूएस आर्मी ने खुद इस बात को एडमिट किया है कि उनका टार्गेट जिपैन का एक शहर कोकुरा था। लेकिन क्योंकि उस समय कोकुरा के आसमान में बादल थे तो यूएस आर्मी को कभी ये पता चला ही नहीं कि जिस शहर को वो टार्गेट कर रहे हैं हाकिकत में वो कोकुरा नहीं बलकि नागासाकी है। और इसलिए सिर्फ इसी confusion में नागा साकी को वो सब जेलना पड़ गया जो हाकिकत में उसे कभी face करना ही नहीं था. दोसे इस दुनिया में बहुत से ऐसी देश मौझूद हैं जहाँ पर अगर आपको एक पाल्तू डॉक को रखना है तो उससे पहले आपको उसका registration कराना होगा और इनी cities में से अब गाजियाबाद भी एक city बन चुकी है. असमन दोसे भी हाल ही में जारी की गए एक रिपोर्ट से बाद पूरी तरीके से साफ हो चुकी है कि अगर गाजियाबाद की लोग 31 मार्ज तक अपने pet dogs का registration नहीं कराएंगे तो उनसे penalty के तर्च पर काफी मौटी रकम वसूली जा सकती है. वैसे क्या ये लौस सही है या फिर गलत आप अपनी राय कॉमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा. पैक नमर फूर क्या पना मता है कि मासूम सी दिखने वाली इस गोराया बर्ड ने एक समय पर साड़े चार करोड लोगों को खत्म किया था. असमन दोसमें वाक्या था साल 1958 का जब चाइना की एक लीडर माओ जेडॉंग ने स्पैरो बर्ड सहीद बहुसी बर्ड को सिर्फ इसलिए खत्म करा दिया क्योंकि ये अनाच की दानों को खा जाती थी. लेकिन जैसे ही चाइना में इन तरीके की बर्ड की संख्या अल्मोस्ट जीरो के आसपास पहुँची, छोटे मोटे कीट पदंगों ने चाइना की फसलों की उपर अटेक कर दिया, जिसके चलते हुए चाइना में इतने बड़े स्किल पर भुगमरी फैली कि इसने वर्षिय रियांश सोरानी दुनिया के सबसे कम उमर के सर्टीफाइड योगा इंस्ट्रक्टर बन चुके हैं, जिसके चलते हुए इनके नाम एक औव विश्वसनिये से वर्ड रेकॉर्ड को भी कर दिया गया है मैराथन रणर अपनी पैंट में पोटी क्यों करते हैं? उस पर प्रेशर डालना शुरू कर देती है और ये एक सैकलोजिकल प्रोसेस होता है जो कि इस कंडिशन में हमारी बोडी रिप्रेजेंट करती है और यही वो कारण है जिसके चलते हुए जब एक एथलीट काफी तेज स्पीट के साथ दोड़ना शुरू करता है तो कुछ प्रेज में ना चाते हुए भी उसकी बोडी पैंट के अंदर ही पॉटी को रिलीज कर देती है जिसकों की मेडिकल लेंग्वेज में रनर्स ट्रॉट्स या फिर जिंजर ब्रेड मैन प्रोसेस के नम से जाना चाता है तो फाइनली अब आब यह भी जाते हैं कि आकिर क्यू आने वाले समय में हमें ताजमेल जैसी बिल्डिंग को तोड़ना पड़ेगा लेकिन आकिर ऐसा क्यूं असंदो सभी हाली ही में जारी की गई एक रिपोर्ट के अनुसा ताजमेल को पॉलुशन से पिछले 10 सालों में जितना जादा नुकसान हुआ है उतना नुकसान उसे 100 सालों में कभी भी नहीं हुआ था और इसका सबसे बड़ा कारण एट्मोस्ट्वेर में मौजूद नैनो पार्टिकल्स हैं यूकि ताजमेल के मर्वल के साथ सीधा कॉंटेट करके उसे डेमिज करने के साथ साथ येलो कलर में भी कनवर्ट कर देते हैं जिसके चलते हुए बिल्डिंग उपर से काफी जादा कमजूर होती हुई चली जा रही है तो वहीं दोस्तों बात अगर इस बिल्डिंग की नीव की की जाए तो इसकी नीव को सागवान लकडी, आयरन और ब्रिक्स का इस्तमाल करते हुए बनाया गया है अब यहांपर सबसे जादा मीजिंग बात यह है दोस्तों कि इस बिल्डिंग की नीव को कुछ इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि जब तक यह नीव पानी के कॉंटेक्ट में रहती है यह स्ट्रॉंग बनती हुई चली जाती है बट ऑन दी अधर हैंड बात अगर प्रिजेंट डेट की की जाए तो समर सीज में यमना का लेबल इतना जादा कम हो जाता है कि कुछ महीनों तक तो इस बिल्डिंग की नीव को प्रॉपर तरीके से पानी मिल ही नहीं पाता है जिसके चलते हुए कुछ एक्सपर्स का ऐसा मानना है कि ताजमेल हर साल कुछ मिलीमीटर नीचे भी धस्ता हुआ चाला जा जिसके चलते हुए ना सिर्फ ये बिल्डिंग उपर से काफी जादा डेमेज हो रही है बलकि ये नीव से भी काफी जादा कमजोर हो चुकी है और शायर यही वो कारण है जिसके चलते हुए एक्सपर्स का कुछ ऐसा मानना है कि अगर इन सारी चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर रही हैं जिसकी वज़े से इस अनमुल दरोहर को सेव रखा जा सके और इसलिए ताजमेल के आसपास उन सभी चीज़ों पर रेस्टिक्शन को लगा दिया गया है जिसकी वज़े से एयर में पॉलुशन जनरेट होता है तो भई दोस्तों बात अगर वाटर लेवल्स की की जाए तो बहुत से ऐसी प्लांस हमारे सामने आए हैं जिसमें गवर्मेंट के दोरह ये प्लैन किया जा रहा है कि वो जल्द ही एक बांद बना कर यमना के वाटर लेवल को मैंटेन कर देंगे हाला कि ये सारी ही चीज़े कितनी जादा एफेक्टिव होंगी ये तो अब आखिर वो कौसी चीज़े हैं जिसकी वज़े से ताज महल कमजोर होता हुआ चला जा रहा है दोस्ते किसी ने कूपी कहा है कि पैरोगें जितना जादा बाटा रहा हुदा है कामें इस वीडियो को दिल को एक लाइक शेर और कॉमेंट जरूर कीज़ेगा दोस्ते चैनल को आप सबस्क्राइब जरूर कीज़ेगा क्योंकि हम बहुती जल्द 2 मिलियन की फैमिली बनने वाले हैं साथी साथ दोस्तों अपनी नॉलिज को और जादा बूस्ट करने के लिए आप इस प्लेलिस्ट को भी चेक आउट कर सकते हैं और चाहें तो मुझे स्टेग्रेम पर भी फालू कर सकते हैं एक और फ्रेश कमाल वीडियो में आप से बीसे दुबारा मुलागा दोगी दोस्तों जैहिंद